हेलो दोस्तों, मैं हूं हेमंत चौहान और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CAD GURU में। तो आज हम AutoCAD के अंदर Fillet command use करना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और सीखते हैं Fillet command. तो आज हम Fillet command AutoCAD के अंदर एक एग्जाम्पल की हेल्प से सीखेंगे। अब जैसे कि Fillet command क्या काम करता है, तो आपको जो इस कॉर्नर के अंदर ये जो राउंड शेप दिख रहा है ये Fillet command की हेल्प से आया है। अब अब यहाँ पे इस कॉर्नर में अगर मुझे ये सर्कुलर शेप चाहिए जिसका radius 100 है, तो हम कैसे लेके आएंगे? ये, ये लाने में हमारी हेल्प करेगा Fillet. तो हम Fillet command को एक्टिवेट कैसे कर सकते हैं? Fillet command को एक्टिवेट करने के लिए आपको कीबोर्ड से F press करना पड़ेगा। आपने F enter कर दिया, अब आपका Fillet command activate हो चुका है। अब आपको Fillet command में क्या चाहिए? radius, वो भी कितने का? 100 का। तो आपको अब करना है आर एंटर। F से तो हो गया Fillet और आर से हो गया आपका radius. तो F enter और आर एंटर. अब आपसे पूछ रहा है कि आपको कितने का radius चाहिए, तो मैंने मान लिया कि मुझे चाहिए radius 100 का। ये हमने 100 का radius ले लिया। अब मेरे से पूछ रहा है सिलेक्ट फर्स्ट ऑब्जेक्ट, तो मैंने मान लिया फर्स्ट ऑब्जेक्ट ये है। फिर मेरे से पूछ रहा है सिलेक्ट सेकंड ऑब्जेक्ट, तो मैंने मान लिया कि सेकंड ऑब्जेक्ट ये है। तो ये जो आर्क फॉर्मेशन हुई है, ये जो ये जो सर्कुलर फॉर्मेशन हुई है, ये Fillet command की हेल्प से हुई है। तो इसको चेक कर लेते हैं कि क्या इसका radius 100 है कि नहीं है। तो इसके लिए आप यहाँ गए, आपने radius पे क्लिक किया, यहाँ से आप radius को कैलकुलेट करना चाहते हो, तो ये देखो आपका radius आ गया 100 का। चलिए एक बार फिर से यूज़ करते हैं। अब हम इस कॉर्नर के अंदर राउंड शेप लेके आएंगे Fillet command की हेल्प से। तो वही चीज़ हमने कर दिया F enter, फिर कर दिया आर एंटर. सपोज अब मुझे radius चाहिए 50 का, तो मैंने डाल दिया 50। Select object, first object and second object. तो ये देखो इसमें आपको एक राउंड फॉर्मेशन आ गई है। चेक कर लेते हैं क्या इसका जो radius है वो 50 है कि नहीं है। तो जिसका radius है 50। तो होप आपको इस एग्जाम्पल की हेल्प से Fillet command समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपकी डाउट दूर करने के लिए पूरी की पूरी कोशिश करूंगा। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.